क्लास टेन वालों, क्लास टेन वालों देखिएगा, Simple Interest का हम लोग अठारह नंबर बना रहे हैं, मात्र दो पीस बचा हुआ, उन्नीस पीस वो भी हम लोग बना देंगे। क्वेश्चन नंबर अठारह हम लोग एक से लेकर सत्रह तक बना चुके हैं। संडे को इसका वीकली टेस्ट भी हो जाएगा। अब आते हैं हम लोग अठारह नंबर में। क्वेश्चन नंबर अठारह देखिएगा, a bank gives five percent simple interest per annum. बोल रहा है bank gives the five percent simple interest per annum in that bank Deepu Babu. बोल रहा है कि दीपू बाबू डिपॉजिट किया बैंक में, कितना किया, पंद्रह हजार at the beginning of the year. बोल रहा है कि साल के शुरू में दीपू बाबू जो है पंद्रह हजार जमा किया, बट विदड्रॉ, विदड्रॉ मतलब होता है निकालना। एटीएम से जो पैसा निकाला जाता है तो उसमें ऑप्शन जो आता है विदड्रॉ करने का, मतलब पैसा निकाल सकते हैं, तो वही निकाला, तो विदड्रॉ निकाला कितना, तीन हजार निकाला। आफ्टर थ्री मंथ, यानी कि जिस दिन रखा था उससे तीन महीना के बाद, कहने का मतलब है वो तीन हजार निकाल लिया। फिर बोल रहा है तीन महीना बाद कितना वो बैंक में रखा, आठ हजार रखा। तो लेटेस्ट डिटरमाइन द अमाउंट, आपको मालूम करना है कि Deepu Babu will get the end of the year. बोला कि साल के आखिर में दीपू बाबू को अमाउंट टोटल कितना होगा। अमाउंट मतलब हो गया प्रिंसिपल विथ इंटरेस्ट। तो देखिए यहाँ पे हम कहने का मतलब है, तो देखिए ध्यान से देखिएगा, बोला है कि यहाँ पर जो है, बोला ना नोटिस करिए बिगनिंग ऑफ द ईयर, याद रखिएगा, आप लिखिएगा, देखिए ये टाइम इसी में दिया हुआ, ये टाइम इसमें जो मसला है, इसमें जो मसला है टाइम का मसला है। क्या चीज़ का मसला है, टाइम का मसला, टाइम निकालने का। तो यहाँ देखिए बिगनिंग ऑफ द ईयर जो निकाला था तीन हज़ार, आफ्टर थ्री मंथ देखिएगा यहाँ पे, तो ये देखिएगा हम लिख दिए जनवरी, ये लिखे जनवरी, ये लिखे फरवरी, ये लिखे मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, एरा दिसंबर, ठीक है, मान लो ये दिसंबर।
मार्च मई जून जुलाई अगस्त सितंबर अक्टूबर नवंबर दिसंबर
तो मेरे कहने का मतलब है यहाँ पर देखिएगा कि ये जो जनवरी है, ये जनवरी से यहाँ तक में जनवरी, फरवरी, मार्च, शुरू में कितना दिए थे याद रखिएगा पंद्रह हजार। बैंक में कितना रखे थे पंद्रह हजार।
पंद्रह हज़ार।
क्वेश्चन के हिसाब से बैंक में पंद्रह हजार रखे। बिगनिंग ऑफ द ईयर, ये जो बोला ना साल के शुरू में, तो साल का शुरू ये है, जनवरी से महीना स्टार्ट हो रहा है, तो इसमें क्या पंद्रह हज़ार जमा किए थे, बट बोल रहा आफ्टर थ्री ईयर, एक महीना, ए sorry after three month, a one month, two month, three month, मतलब मार्च में तीन हज़ार निकाल लिए।
हम्म सर। three month
तो आप बोल सकते हैं पंद्रह हज़ार में से तीन हज़ार निकाल लिए तो कितना बचा, बारह हज़ार बचा।
बारह हज़ार
ठीक है, बोल रहा है कि तीन हज़ार हम लोग निकाल लिए, मार्च में कितना निकाले, तीन हज़ार निकाल लिए।
तीन हज़ार
तो याद रखिएगा कि ये जो तीन हज़ार निकाले हैं तो अब हम लोग के अकाउंट में कितना बचा, बारह हज़ार बचा।
बारह हज़ार
अब यहाँ पर से बोल रहा क्वेश्चन में देखिए, बोल रहा है कि आफ्टर थ्री मंथ ही डिपॉजिट आठ हज़ार।
आठ हज़ार
तो कहने का मतलब है कि नॉर्मली आम भाषा में बोलिएगा, फरदीन बाबू है, फरदीन बाबू को अब्बा कितना दिया, पंद्रह हज़ार दिया। पंद्रह हज़ार दिया तो बोला पंद्रह हज़ार बाबू बैंक में रख दो, तो फरदीन बाबू बैंक में पंद्रह हज़ार रख दिया। अब जो पंद्रह हज़ार रखा तो कहने का मतलब अचानक उसके अब्बा को ज़रूरत पड़ा, घर में किसी का तबीयत खराब है तो वो किसी कारण से बोला कि बाबू जो बैंक में पैसा रखे थे ना उसमें से तीन हज़ार निकाल लो, ठीक है, तीन हज़ार निकाल लो। तो फरदीन बाबू तीन महीना बाद जाके तीन हज़ार निकाल लिया। तो अब उसका बाप पूछेगा ना कि बाबू के बैंक में आप कितना पैसा बचा, तो फरदीन बाबू बोले कि पापा से पंद्रह हज़ार तो था, तीन हज़ार हम निकाल लिए तो अब बारह हज़ार बचा, ठीक है। फिर उसके बाद अचानक क्या हुआ कि तीन महीना बाद, एक महीना, दो महीना, तीन महीना, तीन महीना बाद after three month, after three month है कि आफ्टर थ्री मंथ क्या बोला कि कहीं से उसको लॉटरी लगा होगा इसके अब्बा को, तो बोला कि आठ हज़ार कहीं से पार्टी दिया है, तो यहाँ पे बोल रहा है ना आफ्टर थ्री मंथ डिपॉजिट आठ हज़ार, बोला कि पार्टी उटी दिया होगा आठ हज़ार, तो बोला कि बाबू हाथ में रहेगा तो खर्चा होगा, एक काम करो ना बैंक में रख दो, क्योंकि पहले से बैंक में है पैसा, ये भी आठ हज़ार जाके रख दो। तो ये बोला ठीक है। तो फरदीन बाबू गया बैंक में और तीन महीना बाद क्या हो गया, पहले का था बारह हजार और प्लस आज का आठ हजार, ये आठ हजार जमा किया तो टोटल बैंक में कितना हो गया, बीस हजार।
बीस हज़ार।
तो याद रखिएगा हम लोग का ई प्रिंसिपल निकला। अब बोल सकते हैं कि सर ई एक प्रिंसिपल हो गया, ये दो प्रिंसिपल हो गया, ये तीन प्रिंसिपल हो गया।
दो प्रिंसिपल तीन प्रिंसिपल
लेकिन उसमें याद रखिएगा कि सर टाइम तो क्वेश्चन में नहीं दिया हुआ तो कैसे निकालेंगे, तो यहाँ इस हिसाब से टाइम लेंगे। मान लीजिए एक दो तीन है तो क्या बोलिएगा कि आप बोल सकते हैं कि तीन महीना का तो पहला का क्या होगा तीन बटा बारह, मतलब ये हो गया थ्री मंथ, ये हो गया साल बनाने के लिए बारह से डिवाइड किया।
बारह
फिर उसी तरीका से ये वाला का जो होगा थ्री मंथ निकलेगा, ये वाला का एक दो तीन हुआ ना, एक दो तीन ये वाला हो गया, फिर ये वाला हो गया, तो इसका भी क्या हो जाएगा थ्री बाई बारह, तीन मंथ का हो गया। तो कहने का मतलब है इसका कितना हो जाएगा, अब ये वाला जो सिलसिला यहाँ से लेके यहाँ तक चलेगा तो यहाँ पे कितना होगा, तो यहाँ पे आपका छः महीना, क्योंकि देखिए ये वाला ये, ये पूरा गया तीन महीना यहाँ, फिर ये वाला पूरा गया तीन महीना यहाँ, मतलब कि आप बोल सकते हैं आम भाषा में कि ये तीन बटा बारह, ये वाला तीन बटा बारह, इसको छोड़ दीजिए, ये तीन बटा मतलब एक पार्ट ये, एक पार्ट ये, और ये जो बचा तो तीन तीन एक साल में कितना होता है, छः महीना, और छः महीना बचा तो ये वाला जो महीना होगा छः बटा बारह, ये वाला महीना पे तो होगा तीसरा, एक पार्ट में होगा तीन बटा बारह, तीन बटा बारह और छः बटा बारह, ये टाइम रहेगा, ठीक है।
छः छः महीने।
और प्रिंसिपल पंद्रह हजार, बारह हजार, बीस हजार, याद रखिएगा कैसे के निकल रहा आँख के सामने देख लीजिए, क्योंकि बाद में फिर कंफ्यूज ना हो। ये जो है आपका इस तरह से निकलता है। तो आइए हम बनाते हैं सम बनता कैसे है। तो कहने का मतलब बाबू यहाँ देखिएगा simple interest chapter two page number सैंतालीस का क्वेश्चन नंबर अट्ठारह एग्जाम में यहाँ से बनेगा। वो रफ वर्क था, वो आपको समझाने के लिए हम बताए थे। अब यहाँ से जो बनाएंगे वो आपको एग्जाम में बनाना होगा। ऐ देखिए ये लिखे फर्स्ट केस, क्या लिखे, first case, C A S E case, ये हो गया बाबू सेकेंड केस, ठीक है।
First case. Second case.
ये हो जाएगा थर्ड केस, ठीक है।
Third case.
तो कहने का मतलब है यहाँ पे देखिएगा पहला केस में ध्यान दीजिएगा प्रिंसिपल क्या है, तो रुपीस पंद्रह हजार साल के शुरू में प्रिंसिपल क्या है, तो इसका प्रिंसिपल क्या है, तो आप बोलिएगा कि सर ये जो था पंद्रह हजार माइनस तीन हजार, तो आप बोल सकते हैं कि प्रिंसिपल कितना था, बारह हजार, ठीक है।
पंद्रह हज़ार। पंद्रह माइनस बारह।
कैसे आया समझ में आया? इसका प्रिंसिपल क्या होगा, तो आप बोलिएगा सर कि अभी तो आप समझाए थे कि बारह हजार बचा था और प्लस आठ हजार अब्बा दिया था जमा करने के लिए, तो दोनों को जोड़ेंगे तो कितना होगा, बीस हजार।
आठ हज़ार। बीस हज़ार।
बहुत अच्छा फरदीन बाबू, ये बीस हजार हुआ। इसका प्रिंसिपल बीस हजार, इसका प्रिंसिपल बारह हजार, इसका प्रिंसिपल पंद्रह हजार।
बारह हज़ार पंद्रह।
तो आप बोलिएगा रेट क्या करेंगे सर, तो रेट जो है ना सब में एक जैसा, बहुत अच्छा, फाइव परसेंट, इसका भी रेट हो जाएगा फाइव परसेंट।
सब में एक
ध्यान से समझिएगा बाबू, एक मिस बोर्ड फिनिश, याद रखिएगा फाइव परसेंट इसका, तीनों का फाइव परसेंट हो गया। तो कहने का मतलब है कि अब मसला हो गया टाइम का, तो टाइम का हम समझाए तो इसमें कि इसमें थ्री मंथ होगा, कितना होगा, M O N T H three months.
Three month.
इसका कितना होगा, इसका भी थ्री मंथ होगा, M O N T H S three.
Three month.
और इसका कितना होगा?
Six Six month
Six.
Six months, M O N T H S months, ठीक है। याद रखिएगा इसको साल बनाने के लिए तीन बटा बारह, बारह महीना, एक साल में कितना महीना होता है
बारह।
बारह
तो बारह से डिवाइड करेंगे, बारह से डिवाइड। इसका कितना होगा इसी तरीके से तीन बटा बारह, इसका कितना होगा छः बटा बारह।
तीन बटा बारह छः बटा बारह
तो याद रखिएगा इसको काटिएगा, देखिए तीन एकम तीन, तीन चौके बारह, थ्री वन जा थ्री, थ्री फोर जा ट्वेल्व, तो यानी कि हो गया ये वन बटा फोर।
तीन छक्के बाई टू
इसको काटेगा थ्री वन जा थ्री, थ्री फोर जा ट्वेल्व, यानी आप बोल सकते हैं वन बाय फोर।
सिक्स
इसमें मेंशन कर दिएगा ईयर, क्या है ईयर, इसको मेंशन साल निकाले ना।
ये
अब इसका सिक्स वन जा सिक्स, सिक्स टू जा ट्वेल्व, यानी आप बोल सकते हैं छः एकम छः, छः दूनी बारह, यानी वन बाय टू ईयर, ठीक है।
ट्वेल्व। छः बारह।
देखिए इसका ये निकला, इसका ये निकला, इसका एकदम सीरियल वाइज बाबू लोग बनाइएगा, एकदम सीरियल वाइज, एकदम सीरियल वाइज, ताकि मिस ना हो एग्जाम में। याद रखिएगा मेरा बात, समझ समझ के बनाइएगा तो थोड़ा समझ में भी आएगा। तो कहने का मतलब है कि इसमें Simple Interest नहीं दिया हुआ, ना इसका दिया हुआ, ना इसका दिया हुआ, ना इसका दिया हुआ, तो हम लोग इसका Simple Interest मालूम करेंगे। देखिए इसका नहीं दिया हुआ, ये क्वेश्चन मार्क बनाइएगा, ये Simple Interest नहीं दिया हुआ, ये क्वेश्चन मार्क बनाइएगा, यहाँ Simple Interest नहीं दिया हुआ, ये क्वेश्चन मार्क बनेगा। याद रखिएगा Simple Interest हम लोग निकालेंगे। तो Simple Interest का फॉर्मूला वही है। Simple Interest का फॉर्मूला क्या है, तो आप बोल सकते हैं कि Simple Interest का फॉर्मूला है P into T into R by hundred, ठीक है।
T into T into R by hundred. Hundred.
फिर उसी तरीके से यहाँ पे बोलिएगा Simple Interest का formula P into T into R by hundred, एकदम वैसे बनाइएगा स्टेप बाय स्टेप, जिसके लाइन में फर्स्ट सेकंड थर्ड केस में जिस जो केस में जो है वही दीजिएगा, अपना मनमानी मत रखिएगा, बड़ी काप से काबिल मत बनिएगा, उल्टा पुल्टा इसका इसमें इसका उसमें लगा दीजिएगा। तो याद रखिएगा P into T into R by hundred. मेरे कहने का मतलब है कि उल्टा पुल्टा नहीं करिएगा, जिसका वैल्यू जिसमें उसी में पुट करेंगे। यहाँ देखिए पी कितना था, खुद बोलिएगा पंद्रह हजार, बहुत अच्छा पंद्रह हजार इंटू टाइम कितना था, बोलिएगा one by four into R कितना था, आर
पंद्रह हज़ार। One by four four
फाइव परसेंट
five
बोलिएगा फाइव परसेंट, नीचे कितना होगा
hundred.
Hundred
एक सौ, ठीक है। इसका देखिएगा पी कितना था तो बारह हजार कितना था
बारह हज़ार
बारह हज़ार।
इंटू टाइम कितना था
three
Three
one by
और
four
four into R कितना था
फाइव
five percent.
Five by नीचे कितना होगा Hundred.
Hundred.
इधर देखिएगा एकदम पी कितना था बीस हजार, ठीक है, इंटू टाइम कितना था, One by two into R कितना है, फाइव, ठीक है, ये हो गया सौ।
बीस हज़ार पाँच। हाँ।
एकदम ध्यान से बारीकी से देखिएगा बाबू लोग, टेंशन नहीं लीजिएगा एकदम, ताकि परेशानी ना हो। इसको ठीक करेंगे, ठीक है। ये देखिए ई लिखे पंद्रह हजार इंटू ये जो एक बटा चार है ना, तो ऊपर एक देंगे और नीचे चला जाएगा चार, और इंटू ये पाँच और इंटू ये नीचे सौ, ठीक है, ये वाला सौ यहाँ। उसी तरह यहाँ देखिएगा, ये जो बार हम पूरा ब्रेक कर करके तोड़ तोड़ के समझा रहे ताकि आप लोग को घर बैठे बनाने में कोई परेशानी ना हो। तो ये वाला चार कहाँ जाएगा, इसके नीचे जाएगा, तो इंटू हंड्रेड ये वाला, ये वाला नहीं, इसमें कुछ नहीं किया हम लोग, हम लोग सिर्फ ये कर रहे हैं कि जो वन बटा फोर जो है फ्रैक्शन जो है इसको वन बाय फोर ऐसे किया। और यहाँ पे देखिएगा ये हो जाएगा बीस हजार इंटू वन इंटू फाइव, ये जो इसके नीचे जो वन टू था ये इसके नीचे आ जाएगा इंटू एक सौ। एकदम ऐसे के बनाइएगा, तीनों स्टेप धीरे धीरे जाएगा। हम लोग अभी Simple Interest निकाल रहे हैं, देखिए आंख के सामने में ये कटेगा, four zero zero cancel, zero zero cancel, ठीक है, कटा ये। आप कहने का मतलब इसको काटिएगा, इसको किसको काटिएगा, इसको दो दूनी चार, और इसको इससे ऐसे काटेंगे। देखिए दो सत्ते चौदह, ये पंद्रह है ना, तो दो सत्ते चौदह और ये पंद्रह में से एक जाएगा इसमें तो ये दस होगा, तो दो पंचे दस।
हाँ। दस।
यानी आप बोल सकते हैं कि ऊपर में बचा सेवेंटी फाइव और इंटू ये एक तो लिखा नहीं जाता तो ये पाँच लिखे और नीचे टू बचा। यहाँ पे देखिए एक जीरो एक जीरो कटा, एक जीरो एक जीरो कटा, इसको कटे देखिए चार एक कम चार और चार तिया बारह, चार तिया बारह और ये जीरो वैसे उतर गया।
बारह।
यानी आप बोल सकते हैं तीस इंटू ये एक तो लिखाएगा नहीं क्योंकि पाँच एकम पाँच होगा तो ये पाँच लिखाया।
नौ।
यहाँ पे देखिएगा एकदम ऐसे बनाइएगा जैसे हम बना रहे, एक शून्य एक शून्य कटा, एक शून्य एक शून्य कटा, दो एकम दो कटा और ये दो एकम दो कटा।
दो एक कम दो एक सौ
मेरा बात समझ में आया? तो यहाँ पे बच्चा एक सौ ये इंटू पाँच को वन से करेंगे तो पाँच एकम पाँच, ठीक है।
इंटू फाइव
आप एकदम नीचे देखिएगा दूसरा, कहने का मतलब इसमें क्या है, पचहत्तर को पाँच से करेंगे तो क्या होगा, पचहत्तर को पाँच से करेंगे तो तीन सौ पचहत्तर होगा और नीचे ये टू होगा, ठीक है। Is equal to करेंगे, इसको इससे जरब करेंगे तो 150 होगा, बहुत अच्छा है।
डेढ़ सौ।
Is equal to करेंगे, इसको इससे जरब करेंगे, जरब मतलब होता है मल्टीप्लाई, तो ये होगा 500।
पाँच सौ।
यानी इसका Simple Interest ये, इसका Simple Interest ये, इसका Simple Interest ये हुआ। अब कहने का मतलब ये है कि इसको जो है ना डिवाइड कर देंगे, इसको क्या करेंगे, डिवाइड कर देंगे। तो जब इसको जो डिवाइड करेंगे तो कहने का मतलब बाबू इसको डिवाइड करोगे, देखो इसको ऐसे किए, ये तीन सौ पचहत्तर यहाँ पे लिखिएगा, ठीक है। इसको डिवाइड करिएगा, दो एक कम दो, ये तीन में से दो गया एक, ये सात उतारे, दो सत्ते चौदह, दो अट्ठे सोलह, तो आप आठ लीजिएगा, तो ये आया सोलह, एक कटा इस सात में से छः
एक सोलह सोलह
एक पंद्रह
गया एक, ये पाँच उतारेंगे। एकदम डिवाइड ऐसे करिएगा, बताने का तरीका ये हुआ कि ताकि आपको सीखने को मिले।
दस
दो सत्ते चौदह, तो कहने का मतलब एक एक कटा पाँच में से चार गया एक, यहाँ पे पॉइंट दीजिएगा, दो से छोटा नंबर तो पॉइंट देके यहाँ पे
चौदह एक दस
ज़ीरो
जीरो करिएगा। दो का पहाड़ा कितना बार पढ़ेंगे, दो का टेबल कितना टाइम्स पढ़ेंगे कि टेन आएगा तो बोले फाइव टाइम्स, दो टू फाइव सा टेन।
नौ पंचे दस दस
टेन
कड़ी
तो यानी ये आपका जैसे इसका ये निकला, इसका ये निकला, उसी तरह Simple Interest इसका ये निकला, याद रखिएगा। यानी आप बोल सकते हैं इसको ऐसे लिख सकते हैं इज्जत के साथ one eight seven point five, ये जो है इसको आप ऐसे लिख सकते हैं।
सिंपल
आए समझ में, जैसे इसका ये है, इसका ये है, इसके सामने लिखिए, ये हो गया आपका Simple Interest, यहाँ पे ये हुआ Simple Interest, यहाँ पे ये हुआ Simple Interest. समझ में आया? ये Simple Interest, ये Simple Interest, ये Simple Interest, सब Simple Interest को जोड़ देंगे। सब Simple Interest को क्या करेंगे, जोड़ देंगे, और उसका प्रिंसिपल मिला के क्या करेंगे, अमाउंट निकालेंगे, क्योंकि हम लोग को क्वेश्चन में बोला अमाउंट मालूम करिए इसका। अब कि आप बोल सकते हैं therefore total Simple Interest, क्या आप बोल सकते हैं कि Simple Interest एग्जैक्ट टोटल होगा कितना, तो याद रखिएगा ये तीनों को जोड़िएगा, one eighty seven point five plus, फिर उसके बाद, उसके बाद
अमाउंट
पचास
कहने का तो ये था Simple Interest 150, ये वाला Simple Interest
पाँच सौ
पाँच सौ।
500, ये क्योंकि एक साल का अलग अलग मंथ में था इंटरेस्ट मिला था। ये जो साल के शुरू में ये वाला मिला था क्योंकि पैसा उस में ज़्यादा था, बीच में पैसा निकल गया था, फिर ये हुआ, फिर पैसा जो है अब्बा जो दिए था फरदीन को कि बी आठ हज़ार और लगो तो बीस हज़ार हो गया था, तो फिर इंटरेस्ट ये मिला। तो तीनों इंटरेस्ट को जोड़ देंगे, तो तीनों इंटरेस्ट को जोड़ेंगे, इसको, इसको, इसको। अब ये तीनों को जो जोड़ेंगे तो कितना होगा, ये तीनों को जोड़ेंगे तो जो पॉइंट वाला मसला है तो यहाँ पे एक रफ वर्क कर लीजिएगा ऐसे के, यहाँ पे क्या देखिएगा वन एट सेवन पॉइंट ये हो गया फाइव, ठीक है। तो यहाँ पे वन फाइव ज़ीरो पॉइंट, यहाँ पे कुछ नहीं तो zero, five zero zero point, यहाँ पे कुछ नहीं तो ज़ीरो। तो इसको जब जोड़ेंगे ना तो ई होगा फाइव और ई होगा सेवन, कहने का मतलब है कि इसको जो है, इसको सेवन लिखेंगे यहाँ पे, आठ पाँच तेरह, हाथ में बचा है तीन, कैरी ये वन वन को इसमें ऐड करेंगे, वन टू फाइव सेवन और वन एट, मतलब आठ सौ सैंतीस। कितना हुआ? Eight three seven point five. ये निकला eight three seven point five. अब यहाँ पे कहने का मतलब है कि हम लोग अमाउंट का फॉर्मूला लगाएँगे। क्या निकालेंगे? There four क्या लिखेगा?
Amount
Amount, A M O U N T, amount is equal to क्या होता है? याद रखिएगा principal plus simple interest.
simple interest
ये वाला फॉर्मूला आप लोग याद किए होंगे। तो आप खुद बोलिएगा प्रिंसिपल कितना था, तो लास्ट में थर्ड वाला पार्टी में थर्ड केस में कितना था, देखिएगा बीस हजार था, ठीक है।
बीस हज़ार।
ये बीस हजार ये लिखे, प्लस Simple Interest कितना आया था अभी जो हम लोग ये निकाले total eight three seven point five. अब ये दोनों को जब ऐड करेंगे तो ये दोनों को ऐड करेंगे तो दिखाने की जरूरत नहीं क्योंकि आप लोग समझदार है, समझिएगा। इसको इसको ऐड करेंगे तो टू एट टू, ये वाला जीरो, ये वाला एट, ये थ्री, ये सेवन पॉइंट फाइव, बीस हज़ार आठ सौ सैंतीस पॉइंट फाइव ये टोटल अमाउंट हुआ।
फाइव।
ये आपका रहा आंसर। यानी कि फरदीन बाबू के अब्बू जो लास्ट में आठ हज़ार दिए थे और पहले का बारह हज़ार था, दोनों मिला के बीस हज़ार जो बैंक में रखा था, तो उसको टोटल मिलेगा बीस हज़ार खुद का प्रिंसिपल वाला और इंटरेस्ट आठ सौ सैंतीस रुपया पचास पैसा इसका ये, यानी टोटल उसको मिलेगा बीस हज़ार आठ सौ सैंतीस रुपया पचास पैसा। ये आपका इस तरह से एग्जाम में बनाइएगा तो उम्मीद है कि आपको पूरा पाँच में पाँच मिल सकता है। उम्मीद करते हैं कि आप लोग घर में प्रैक्टिस करिएगा क्योंकि ज़रूरी है प्रैक्टिस करिएगा। ये बोर्ड आपके लिए पूरा साल बचा हुआ है, जितना प्रैक्टिस करिए कम है।